हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका ABHI CLASSES में। Class-10 के geography का पहले चैप्टर का ये पांचवा क्लास है और इस पांचवें क्लास में हम लोग सीखेंगे भू उपयोग के बारे में। आइए पढ़ते हैं, आगे समझते हैं। ये पांचवा पार्ट है तो यानी पांचवा क्लास है तो वीडियो नंबर भी पार्ट पाँच होगा। अभी तक हम लोग जो चीज़ सीखे हैं आप स्क्रीन में देख सकते हैं। ये सारी चीज़ें मैं अभी आप अब जो है आपको सिखा चुका हूँ, तो जो जो वीडियोज़ नहीं देखे हैं वो प्लीज़ देख लीजिएगा। पीछे आपको सबसे लास्ट में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा जिसमें सभी classes मिल जाएंगे। आज का जो टॉपिक है वह है भू संसाधन। ये भू संसाधन क्या है और भू संसाधन का उपयोग देखेंगे और साथ ही साथ भारत में भू संसाधन का उपयोग हम लोग देखेंगे। आइए देखते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ फिर से, भू संसाधन, भू संसाधन का उपयोग और फिर भारत में भू संसाधन का उपयोग। भू मतलब होता है भूमि, भूमि, ओके ना। देखिए भूमि और मृदा जो है ये दोनों अलग चीज़ें हैं। हालांकि कई बार बच्चे भूमि को ही मृदा समझ लेते हैं। भूमि का मतलब होता है जमीन, ओके ना। भूमि का मतलब क्या होता है? जमीन। और मृदा का मतलब होता है मिट्टी, और वह मिट्टी जो हमारे लिए उपजाऊ है उसे ही हम मृदा कहते हैं। जो आपको स्क्रीन में दिख रहा है ये क्या है? मृदा है। बल्कि इसका ऊपरी भाग क्या है? ऊपरी भाग है भूमि। तो भूमि अलग चीज़ होता है और मृदा क्या होता है? अलग चीज़ होता है। जैसे मैं अगर मैं यहाँ पर एक मकान बना दूँ तो ये मकान कहाँ पर बना है? भूमि पर बना है। और अब यहाँ पर उपस्थित मृदा मेरे किसी काम का नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर खेती नहीं हो सकती है। तो मेनली आप एक चीज़ याद रखिएगा कि जिन भूमि पर खेती हो रहा है वहाँ पर उपस्थित मिट्टी को मृदा कहते हैं और भूमि अलग चीज़ होता है। अब आइए भू संसाधन पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले तो आप याद रखिए कि भूमि एक बहुत ही महत्वपूर्ण और कैसा संसाधन है? प्राकृतिक संसाधन है, क्योंकि भूमि को हम नहीं बना सकते हैं और ये प्रकृति द्वारा प्रदत्त हमें है। और इस प्रकृति पर न केवल हम बल्कि इस पे वनस्पति यानी पेड़ पौधे, वन्य जीव यानी वन में रहने वाले जानवर और मानव जीवन, ये सभी एक साथ रहते हैं। और इनमें से वनस्पति जात और वन्य जीव केवल जीवन जीते हैं और भोजन करते हैं, बल्कि मानव जो है इन पर आर्थिक क्रियाएं भी करती हैं। आर्थिक क्रियाएं क्या होता है? वह सभी क्रियाएं जिनसे हमें धन की प्राप्ति होती है उन्हें हम आर्थिक क्रिया कहते हैं। तो पेड़ पौधे और जो वन में रहने वाले जानवर हैं उनको तो धन की कोई आवश्यकता नहीं है, तो वह किसी भी प्रकार की आर्थिक क्रिया नहीं करते हैं। ये सभी आर्थिक क्रिया कौन करते हैं? मानव करते हैं। इसके अलावा आप परिवहन देखे होंगे, संचार व्यवस्था देखे होंगे। परिवहन का मतलब होता है गाड़ी वगैरह, ये सारी चीज़ें, और संचार का मतलब मोबाइल, टेलीफोन, टीवी, टेलीविज़न, ये सारी चीज़ें आता है।
ये सभी चीज़ें कहाँ पर है? भूमि पर ही आधारित है, यानी ये भूमि पर ही मौजूद है। और एक भूमि एक सीमित संसाधन है। अब ये सीमित क्यों है? क्योंकि जितना ही जमीन है, जैसे कि अपने प्यारे भारत का जो क्षेत्रफल है बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है, तो ये सीमित है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता है। भले आप इसका उपयोग अलग-अलग तरीके से कर सकते हैं, बट ये बढ़ेगा नहीं, और पूरी दुनिया का जो क्षेत्रफल है वह भी बढ़ने वाला नहीं है। तो इसीलिए हमें एक बात ध्यान में रखना है कि हमें इनका उपयोग बड़े ही सावधानी से और योजनाबद्ध तरीके से करना है, ताकि हम उतना में ही ज़्यादा से ज़्यादा लाभ ले सकें, ज़्यादा से ज़्यादा उनका प्रयोग किया जा सके। जैसे मान लीजिए कि आपका जो एक, मान लीजिए आपके पास थोड़ा सा ज़मीन है जिस पे आप मकान बनाना चाह रहे हैं, और आप गलती से मकान बीच में बना दिए या फिर पूरा किनारे बना दिए, तो आपके पास संसाधन क्या था? सीमित था, और अब हो सकता है कि आपके पास बाकी बेकार हो जाएगा ज़मीन। तो आप ज़मीन यानी भूमि को बढ़ा नहीं सकते हैं, और इसीलिए हमें इसे सावधानी से प्रयोग करना है और बिल्कुल बिल्कुल ही योजनाबद्ध तरीके से। इसलिए आप कोई भी मकान अगर बनाता है ज़्यादातर, तो वह इंजीनियर से पहले एक नक्शा पास करवाता है और नक्शे के हिसाब से मकान को बनवाता है, ताकि उनका मकान बिल्कुल बीचों बीच सही तरीके से इस्तेमाल किया जा सके और उनमें जो मकान बने वो थोड़े ज़्यादा दिन तक टिकाऊ हो सके और ज़्यादा से ज़्यादा भूमि का उपयोग किया जा सके। भारत में भूमि पर विभिन्न प्रकार की भू आकृतियाँ जो है मौजूद हैं। यही भू आकृति हमें समझना है। भू आकृति का मतलब होता है जैसे पर्वत हो गया, पठार हो गया, मैदान हो गया। अब आइए आपको पहले मैं समझाता हूँ। तो सबसे पहले ये जो आकृति दिख रहा है ये द्वीप है, ठीक है। ये पर्वत पठार, इसमें एक द्वीप भी लिखा था, आप देख सकते हैं यहाँ पर द्वीप लिखा है, तो द्वीप है ये। द्वीप क्या होता है? द्वीप एक ऐसा स्थान होता है जो जमीनी भाग है और वह भी कहाँ पर? पानी में, और द्वीप के चारों ओर क्या होता है? पानी होता है। तो आप याद रखिएगा द्वीप एक ऐसा स्थान है जिसके चारों ओर जल ही जल है। द्वीप के बाद दूसरा यहाँ पर देख सकते हैं यह पर्वत है, और पर्वत आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा और कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। दोनों ही क्या है? पर्वत है। या तो सफेद बर्फ से ढके होंगे या हरे हरे हरियाली से ढके होंगे। ये सभी क्या है? ये सभी पर्वत है। अब पठार की बात आती है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह पठार है, कुछ इस प्रकार से पठार नजर आता है। और पठार जो है मेनली ये जो है मृत पत्थरों से बना होता है या तो ये मृदा से बना होता है, यानी मिट्टी से बना होता है। इसमें ज़्यादा कठोर चट्टान नहीं होते हैं, कहीं कहीं पर आपको चट्टान देखने को मिल भी सकते हैं। अब तीसरा जो आकृति आता है, भूस्थलाकृति आता है, वह है मैदान। और मैदान हमारे लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है क्योंकि इस पर ही कृषि होगा। अब तो आपको समझ में आ गया होगा कि जितना भी भूमि है जितना भी दुनिया में भूमि है उन सभी भूमि पर कृषि नहीं किया जा सकता है, क्योंकि आप पठार में भी खेती नहीं कर सकते हैं और ना ही पर्वतों पर खेती कर सकते हैं। इसके लिए आपको अधिक परिश्रम और अधिक धन व्यय करना पड़ेगा, जबकि मैदानी इलाकों में खेती करना ज़्यादा संभव है। इसलिए ज़्यादातर लोग मैदानी इलाकों में रहना पसंद करते हैं और यहाँ पर ही ज़्यादा जनसंख्या निवास करती है। अब इन तीनों का थोड़ा सा डाटा देख लेते हैं। तो ये जो पीले रंगों में दिख रहा है आपको, यह पठार है, जो ब्लू रंगों में दिख रहा है यह मैदान है, और जो लाल रंगों में या गुलाबी रंगों में दिख रहा है यह भाग पर्वत का भाग है। तो आप देखिए कि हमारे पास 43% यानी 43% एरिया मैदानी भाग है, 27% एरिया पठारी भाग है और महज 30% भाग जो है पर्वत वाला एरिया है। और अगर मैं 27 और 30 को प्लस कर दूं, 30 और 27 को प्लस कर दें तो ये टोटल 47%, सो माफ कीजिए 57% हो जाता है। यानी वो ये वो एरिया है जो पर्वत और पठारी है। बचा कितना? 43%, और 43% एरिया मैदानी है। अब देखिए, लोग अपना मकान बनाना भी उन जगहों पर पसंद करते हैं जो बिल्कुल क्या हो, मैदानी इलाका हो, क्योंकि प्लेन जगहों पर घर बनाना क्या होता है, आसान होता है। तो इसे में तो आप एक चीज़ और समझ गए होंगे कि जो मैदानी इलाका है, जो सिर्फ और सिर्फ हमें खेती करने के लिए प्रयोग करना चाहिए था, उस पर मकान भी बन रहे हैं, उस पर बड़े-बड़े उद्योग भी लग रहे हैं। लोग जो है बड़े-बड़े जो उद्योगपति है, इनमें बड़े-बड़े फैक्ट्रियां लगा रहे हैं और इन फैक्ट्रियों से धुआं भी निकल रहा है। तो ज़्यादातर जो भी क्रियाएं हो रही है वो किन इलाकों में हो रहा है, मैदानी इलाकों में हो रहा है। और जबकि मैदानी इलाका हमें किस लिए प्रयोग में लाना चाहिए, हमें कृषि में प्रयोग में लाना चाहिए, जबकि हम इसमें अन्य क्रियाएं भी कर रहे हैं। अब इन चीज़ को समझने के लिए आपको इस डाटा को समझना पड़ेगा। इसे हम कहते हैं भू उपयोग, यानी कि हमें देखना पड़ेगा कि कितना सारा जमीन का प्रयोग हम उपयोग कर रहे हैं। अब ये इतना ज़्यादा उलझनपूर्ण है, इसमें वन है, बंजर भूमि, गैर कृषि, अस्थायी चारागाह, अलग-अलग शब्द लिखे गए हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इन शब्दों को समझाता हूँ। भू उपयोग, सबसे <clears throat> पहले जो वन लिखा है, वन तो हम सभी जानते हैं। वन का मतलब होता है वैसा जगह जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगा हो, यानी पेड़ों से आच्छादित एक विशाल क्षेत्र को हम क्या कहते हैं, वन कहते हैं। वन को ही हम लोग हम लोग सामान्य भाषा में जंगल कहते हैं। अब दूसरा जो शब्द लिखा है, कृषि के लिए अनु अनुपलब्ध भूमि, यानी कि जो कृषि के लिए उपलब्ध नहीं है उसे हम कहते हैं कृषि के लिए अनुपलब्ध भूमि। जैसे कि बंजर भूमि जिस पे खेती नहीं किया जा सकता है, तथा कृषि अयोग्य भूमि जो गैर कृषि परियोजनाओं में लाई जाती है। तो ज़्यादातर जो कृषि के लिए उपयोगी नहीं होता है वैसे ज़मीन को हम गैर कृषि कार्यों में लाते हैं, या तो इमारत बनाने के लिए या तो सड़क बनाने के लिए। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जितनी भी इमारतें हैं और जितनी भी सड़कें हैं वो गैर कृषि परियोजना वाले ज़मीन पर है, वैसा नहीं है। कई सारे ऐसे ज़मीन, ऐसी इमारतें हैं, कई सारे ऐसे सड़कें हैं जो उन जगहों पर बन चुका है जो कृषि के लिए योग्य है।
तो ये दूसरा पॉइंट तो आपको समझ में आ गया। तीसरा जो है प्रतिभूमि। तो प्रतिभूमि क्या होता है कि जहां पर कृषि के एक वर्ष में क्या होता है, या तो उसमें पूरी तरह से खेती ना की गई हो या एक वर्ष में कम खेती की गई हो, उस एक वर्ष या उससे कम की खेती की गई हो। इसे आप इस तरह से समझ सकते हैं, यहाँ पर लिख दीजिए एक वर्ष या उससे कम समय खेती ना की गई हो। जैसे कि एक उदाहरण मैं आपके लिए लिख रहा हूँ कि कई जगह आप गांव क्षेत्र या अपने अपने घर में आप देखे होंगे या शहर में अगर आपके पास खेत है तो कई बार क्या होता है कि लोग क्या करते हैं, अपने खेत में केवल एक फसल लगाते हैं, धान की फसल। तो धान की फसल लगाने के बाद उस खेत को पूरी तरह से खाली छोड़ देते हैं, उस पर कोई दूसरा अन्य फसल नहीं लगाते हैं। और कई बार कई किसान ऐसे होते हैं जिनके पास पैसे की कमी होती है, तो वो क्या करते हैं, उस धान की फसल को भी नहीं लगाते हैं, तो वो पूरा का पूरा खेत क्या होता है, परती रह जाता है। ऐसे में ऐसे खेत को ही हम क्या कहते हैं, परती भूमि के नाम से जानते हैं। अब अन्य परती भूमि क्या होता है, जहां एक या पांच वर्षों से खेती ना की गई हो, यह तो परती भूमि हो गया। और अन्य परती भूमि क्या हो गया, यानी कि इस पे ज्यादा समय के लिए खेती नहीं किया गया हो तो उसे हम अन्य परती भूमि कहते हैं, जिसमें एक या पांच वर्ष से अधिक समय के लिए खेती ना किया गया हो। अब समझते हैं कृषि योग्य भूमि, अस्थायी चारागाहें तथा अन्य गोचर भूमि विविध वृक्षों, वृक्ष फसलों तथा उपवन से उपवन के अधीन भूमि को हम क्या कहते हैं, कृषि योग्य भूमि कहते हैं। देखिए, यानी कि एक ऐसा जमीन जो जिस पर खेती हो सकता है लेकिन हम खेती नहीं कर रहे हैं। क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि हम उसमें वृक्ष लगा के रखे हैं, जंगल लगा के रखे हैं, उसमें या तो हम फल लगा के रखे हैं, आम का फल, या जैसे आम के बगीचे होते हैं तो आम के पेड़ क्या होते हैं, पास पास थोड़े होते हैं, दूर दूर होते हैं। तो वो क्या करते हैं, एक बड़ा सा जमीन क्या करते हैं, ले लेते हैं, बड़ा सा खाली जमीन को भी वो अपने अधीन कर लेते हैं जिसका कोई उपयोग नहीं हो पाता है। तो या तो वृक्ष फसलों के लिए जो है उसे रख लेते हैं, या तो उपवन के लिए, बाग बगीचे के लिए रख देते हैं। वैसे जमीन को हम क्या कहते हैं, कृषि योग्य भूमि, अन्य कृषि योग्य भूमि कहते हैं। कृषि योग्य बंजर भूमि जो पांच वर्षों या अधिक से खाली पड़ा है उसे भी हम अन्य कृषि योग्य भूमि कह सकते हैं। अब अगला प्रश्न है, शुद्ध बोया गया क्षेत्र। एक कृषि वर्ष में एक बार से अधिक बोए गए क्षेत्र को शुद्ध बोया गया क्षेत्र कहते हैं। यानी कि अगर कोई खेत है उसमें एक बार से अधिक बार हम क्या कहते हैं, बोते हैं। जैसे धान की फसल काट करके गेहूं लगा दिए, गेहूं को काट के आलू लगा दिए, और भी कई फसल, जो भी सारे फसल है वो हम लगाते रहेंगे, तो उसे हम शुद्ध बोया गया क्षेत्र कहते हैं। मेरे ख्याल से आपको ये सारी चीजें समझ में आ गया होगा। अब हम लोग देख लेते हैं कि 1960-61 में, यानी आज से 100 साल पहले, और आज हम लोग 2014-15 में देखेंगे तो इन दोनों में क्या अंतर है और कितना भूमि पहले प्रयोग की जाती थी और अभी कितना भूमि प्रयोग किया जा रहा है।
सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं ये गैर कृषि परियोजनाओं के अंतर्गत क्षेत्र। तो ये कलर आपको दिख रहा होगा गैर कृषि परियोजनाओं के अंतर्गत क्षेत्र, और दूसरा है शुद्ध बोया गया क्षेत्र। ओके, दो रंग आपको दिख रहा होगा। तो शुद्ध बोया गया क्षेत्र हमारा ये रंग है, ठीक है, मैं यहाँ लिख देता हूँ, हालांकि आपको रंग में थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा पहचानने में क्योंकि दोनों एक ही रंग दे दिया गया है। मैं लिख देता हूँ शुद्ध बोया गया क्षेत्र, ये भी क्या है, शुद्ध बोया गया, यानी कृषि वाला थोड़ा ज्यादा क्षेत्र है। तो आप देख सकते हैं पहले कितने ज्यादा क्षेत्र पर कृषि होती थी, छियालीस दशमलव दो छह प्रतिशत जमीन पर खेती होती थी, लेकिन अब जो है पैंतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत खेती जमीन पर खेती होता है। और ये शुद्ध बोया गया है। शुद्ध बोया गया मतलब क्या होता है, जहां एक बार से अधिक बार खेती होता है। ओके, तो आपको समझ में आ गया होगा शुद्ध बोया गया क्षेत्र बढ़ रहा है कि घट रहा है, तो इसका जवाब होगा यह घट रहा है। क्यों? क्योंकि पहले जिस जमीन पर खेती होती थी अब वहां पर मकान बनने लगे हैं या कोई अन्य जो है चीज होने लगा है। जैसे ये ब्लू रंग वाला जो क्षेत्र है, यहाँ पर ये वन या तो यहाँ पर वन है, तो वन कितना क्षेत्र पर है, पहले अठारह दशमलव एक एक प्रतिशत क्षेत्र पर क्या था, वन था, और अब कितना है, तेईस दशमलव तीन प्रतिशत क्षेत्र पर क्या है, वन है। तो थोड़ा सा वन का क्षेत्र भी क्या हो गया है, बढ़ गया है पहले के मुकाबले में। अब आप देख लेते हैं कृषि योग्य बंजर भूमि कितना क्षेत्र में है, चार प्रतिशत क्षेत्र ऐसा है जो कृषि योग्य बंजर भूमि है। पहले कितना था, पहले था छह दशमलव दो तीन प्रतिशत। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि जो बंजर जमीन था उसको हमने खेती योग्य बना दिया। आज हमारे पास टेक्नोलॉजी है, तकनीक है, तरह तरह के और भी मशीनें हैं जिनका उपयोग करके हम क्या कर सकते हैं, कृषि योग्य भूमि को बढ़ा सकते हैं। तो इस तरह से हमने जो परती भूमि बंजर भूमि था उसे भी कृषि योग्य भूमि में बदल दिए। अब हम लोग आते हैं विविध वृक्षों, वृक्ष फसलों तथा उपवन के अंतर्गत क्षेत्र। यह आप देख सकते हैं, यह है तीन दशमलव पाँच जीरो प्रतिशत। यहाँ पर आप लिख सकते हैं फल लिख देते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। और ये तीन दशमलव पाँच जीरो था जो अब घट करके तीन दशमलव, सॉरी बढ़ गया है, तीन दशमलव छः हो गया है, तीन दशमलव छः हो गया। ये फल वाला क्षेत्र क्या हो चुका है, बढ़ चुका है। यानी कि जिन जिन चीजों का मांग बढ़ रहा है उसका जो उपयोग है वो बढ़ता चला जा रहा है। हाँ, खत्म क्या हो रहा होगा, खत्म हो रहा होगा अस्थाई चारागाह तथा अन्य गोचर भूमि। गौ का मतलब होता है गैया और चर का मतलब होता है गाय, यानी पशु को चराने के लिए छोड़े गए जमीन को, जमीन को हम लोग गौचर भूमि कहते हैं। तो ये कितना है, ब्लू रंगों का क्षेत्र था, ये चार दशमलव सात एक प्रतिशत था और अब कितना है, तीन दशमलव तीन चार पर, तीन प्रतिशत।
तो ये पहले अधिक था, ये गौचर भूमि है। अभी इसे समझिए, गौचर भूमि कुछ नहीं होता है, बिल्कुल परती भूमि होता है, फील्ड होता है, मैदान होता है, वैसे भूमि को हम गौचर भूमि कहते हैं। अब गौचर भूमि दिखता है खाली, और जब गौचर भूमि खाली दिखता है तो लोगों को लगता है क्यों नहीं इस खाली जमीन पर हम मकान बना लें, और इस तरह से धीरे धीरे ये जो गौचर भूमि है, जो गाय यानी पशु को चराने के लिए छोड़ी गई खाली जमीन होता है, उस पर लोग क्या करते हैं, मकान बना लेते हैं। और इस प्रकार से भारत में या फिर दुनिया में गौचर भूमि धीरे धीरे क्या हो रहा है, खत्म हो रहा है। और इसीलिए गौचर भूमि जो पहले ज़्यादा था अब वह क्या हो चुका है, कम हो चुका है। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा कि गौचर भूमि क्या है। अब लाल रंगों में देखिए बंजर तथा कृषि अयोग्य भूमि को देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए यह था कृषि योग्य बंजर भूमि, यानी जो कृषि योग्य था लेकिन बंजर था। और अब देख लेते हैं बंजर भूमि और जो कृषि अयोग्य है, दोनों ही है, ओके ना। कृषि अयोग्य माने कृषि इसमें हो ही नहीं सकता है, वैसे भूमि को कृषि अयोग्य बंजर भूमि कहते हैं। तो बंजर भूमि, ये देखिए मैं यहाँ पर लिख लिख देता लिख देता हूँ समझाने के लिए। ये जो बंजर भूमि है इसका दो प्रकार होगा। एक ऐसा बंजर भूमि होगा जो कृषि योग्य होगा। कृषि योग्य का मतलब होगा थोड़ा सा अगर उसमें मेहनत करेंगे, थोड़ा सा टेक्नोलॉजी का यूज करेंगे तो उसमें हम कृषि कर सकते हैं। और एक ऐसा बंजर भूमि होगा जो कृषि अयोग्य होगा, यानी कितना भी मेहनत कर लीजिए इस पे आप खेती नहीं कर सकते हैं। तो कृषि योग्य भूमि को हम क्या करेंगे, इसको कृषि में बदल देंगे, यानी कि इसमें हम खेती करेंगे और इसमें मेहनत करके कृषि रूप में बदलेंगे। और जो कृषि अयोग्य है इसमें तो कृषि हो नहीं सकता है, तो हम इसमें क्या करेंगे, मकान बना देंगे या और भी जरूरी सामान जो व्यक्ति को रहने के लिए होता है वह सारी चीज़ें, रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट, ये सारी चीज़ें यहाँ पर बना देंगे, क्योंकि इसमें कृषि किया नहीं जा सकता है, तो दूसरा कार्य हम ये सारी चीज़ें करेंगे। अब आपको समझ में आ गया होगा कि बंजर भूमि का दो प्रकार कौन कौन सा है, एक है कृषि योग्य और दूसरा है कृषि अयोग्य। अब आइए मैं आपको समझाता हूं। पहले यह भूमि कितना था, अठारह दशमलव ग्यारह प्रतिशत, अठारह दशमलव एक एक प्रतिशत था, यानी ये कैसा भूमि था, ये कृषि अयोग्य था, यानी यहाँ पर कृषि संभव ही नहीं था। तो हमने क्या किया, इस कृषि अयोग्य भूमि पर मकान बनाना और भी चीजों जो विकास कर सकता है, फैक्ट्री उक्ट्री लगाना, इस पर चालू कर दिए। इसीलिए अब ये बहुत ही कम बचा है। कितना बचा है, पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत बचा है। ये कौन सा भूमि है, कृषि अयोग्य भूमि। अब आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। तो इसमें जितने भी जरूरी चीज़ें थे वे मैंने आपको बता दिया। अच्छा, ये हरे रंगों में क्या दिखाया गया ये तो बता दिया, कृषि प्रयोजन के अंतर्गत क्षेत्र को हो, यहाँ जो कृषि प्रयोजन के लिए क्षेत्र था ये बढ़ चुका है, यानी ये चार दशमलव नौ पाँच प्रतिशत था और अब आठ दशमलव कितना हो चुका है, सात प्रतिशत हो चुका है, यानी वैसा जमीन जो कृषि के लिए लाया जा सकता है उसके क्षेत्र को बढ़ाया गया है।
तो ये सारी चीजें तो हो गया पूरा। अब हम देखते हैं भारत में क्या है आंकड़ा, भारत का <clears throat> जितनी भी भूमि है उसका किस तरह से उपयोग किया जा रहा है, क्या उनका उपयोग सही से किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है। इसके पीछे जो चीज़ मैं बताया तो आप चाहें तो इसे कॉपी में नोट कर लेते हैं और या फिर आप इसके इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, क्योंकि ये आपको बाद में समझ में नहीं आ सकता है, हो सकता है। इस पर एक सवाल भी है हमारे चैप्टर के लास्ट में, याद रखिएगा कि 1960-61 जो में जो भूमि प्रारूप था और वर्तमान में जो भूमि प्रारूप है उनमें क्या अंतर देखने को मिलता है। तो आपको इसका जवाब देना पड़ेगा कि कौन सा क्षेत्र बढ़ा है, कौन सा क्षेत्र घटा है, क्यों बढ़ा है, क्यों घटा है, इसका जवाब देना पड़ेगा। हालांकि आप अगर ABHI CLASSES डाउट channel को सब्सक्राइब कीजिएगा तो वहां पर इसका आंसर जो है वो आ जाएगा, ठीक है। तो प्लीज आप इसे नोट कर ले समझ करके। अब आइए समझते हैं भारत में भूमि का उपयोग। देखिए भारत में 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर का जमीन है और इनमें कई तरह के कार्य होते हैं, लेकिन इनमें से केवल तिरानवे प्रतिशत भूमि ही ऐसा है जिनके आंकड़े हमारे पास उपलब्ध है। यानी कि अगर ये पूरा भारत का जमीन है तो इसमें सात प्रतिशत ऐसा जमीन है जिसके बारे में हमें कुछ नहीं पता है कि वहां पर उस जमीन का क्या हो रहा है। इसका कारण है दो, पहला तो है पूर्वोत्तर भारत। पूर्वोत्तर भारत में सात राज्य आते हैं, उन राज्यों के बारे में सही आंकड़े हमारे पास अवेलेबल नहीं है। और दूसरा है जम्मू कश्मीर। तो ये जो जम्मू कश्मीर है, इस जम्मू कश्मीर के कुछ इलाके ऐसे हैं जो पाकिस्तान जो है पाक ऑक्यूपाइड है, और कुछ ऐसा है जो चीन ऑक्यूपाइड है, जिसे हम लोग पाक ऑक्यूपाइड कहते हैं और अक्साई चीन के नाम से जानते हैं। तो इनके बारे में हमारे पास आंकड़ा नहीं है। तो टोटल हमारे पास कितने आंकड़े हैं, महज तिरानवे प्रतिशत आंकड़ा ही अवेलेबल है, यानी तिरानवे प्रतिशत जमीन के बारे में ही हम जानते हैं कि उस जमीन पर क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा है। अब अगर हम लोग भारत का नक्शा देखें तो कई सारे ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर ज़्यादा जमीन का प्रयोग हो रहा है, लेकिन कई सारे ऐसे हैं जहां पर ज़्यादा जमीन का प्रयोग नहीं हो रहा है। अब देखिए कई सारे प्रतिभूमि, प्रतिभूमि तो आप जान चुके हैं कि अतिरिक्त अन्य प्रतिभूमि भी है जो अनुपजाऊ है और इन पर फसलें उगाने के लिए कृषि लागत बहुत ही क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो याद रखिएगा जो प्रतिभूमि है और दूसरा कौन है, अन्य प्रतिभूमि या अनुपजाऊ भूमि है जो उपजाऊ नहीं है, और अगर आप इस पे खेती करना चाहेंगे, अगर आप फसल उगाना चाहेंगे तो आपको क्या लगेगा, लागत बहुत ज़्यादा लग जाएगा, यानी अधिक धन खर्च करने पड़ेंगे। अतः इस भूमि में दो या तीन वर्षों में इनको एक बार या दो बार बोया जाता है, यानी दो से तीन साल में इसे एक बार या दो बार बोया जाता है, यानी इसे बहुत ज़्यादा बार खाली छोड़ा जाता है।
यदि इसे हम शुद्ध बोए गए क्षेत्र में शामिल कर लिया जाता है तब भी भारत के कुल सूचित क्षेत्र में लगभग कितना चौवन प्रतिशत हिस्से पर ही खेती हो सकती है। यानी भारत के टोटल क्षेत्रफल का केवल 44% इलाका पर खेती होता है। अब पूरा टोटल एरिया अगर हम 100% मान लें तो उसमें चौवन प्रतिशत पर खेती होता है, तो इसमें कितना बच जाएगा हमारा, छियालीस प्रतिशत एरिया ऐसा होगा जहां पर खेती नहीं हो रहा है। वहां पर क्या हो रहा है, वहां पर कई अन्य कार्य हो रहा है। इसके लिए हम लोग आगे देखेंगे क्या हो रहा है। फिलहाल हम आपको पंजाब और हरियाणा का एक उदाहरण देना चाहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह पंजाब है और ये जो दिख रहा है यह हरियाणा है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, आपको नक्शा याद होना चाहिए, पंजाब और ये इलाका कौन सा है, हरियाणा है। दो राज्य है और पंजाब और हरियाणा दोनों की ही राजधानी एक ही है। क्या आपको पंजाब और हरियाणा का राजधानी याद है? अगर याद है तो कमेंट करें। तो देखिए पंजाब और हरियाणा ऐसे दो राज्य हैं जहां पर 80% भूमि पर खेती होती है। यही वो इलाका है जहां पर पूरे 80% जमीन पर खेती होता है। जबकि मैं अरुणाचल प्रदेश की बात करूं, मिजोरम का बात करूं, मणिपुर का बात करूं या अंडमान निकोबार द्वीप समूह का बात करूं, यहाँ पर केवल 10% भूमि पर खेती होता है या 10% से भी कम क्षेत्र बोया जाता है, यानी ज़्यादा ज़मीन पर यहाँ खेती नहीं हो पाता है। ये सारे यहाँ पर है और इसे हम पूर्वोत्तर भारत कहते हैं, पूर्वोत्तर भारत, और जिसमें से अंडमान निकोबार यहाँ पर है। ये है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि भारत के कई सारे ऐसे राज्य हैं जहाँ पर 80% जमीन पर खेती होता है और कई सारे ऐसे हैं जहाँ पर महज 10% जमीन पर खेती होता है। अब हमें दूसरा जो चीज़ सीखना है वह है राष्ट्रीय वन नीति। देखिए राष्ट्रीय वन नीति क्या कहता है, ये उन्नीस सौ बावन में बना है। अब यहाँ पर भी एक चीज़ हमें सीखना है। ये वन नीति कहता है कि भारत में या कहीं भी दुनिया में 33% भौगोलिक क्षेत्र में क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। यानी आपका जमीन जितना भी है उनमें से 33% पर क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। अगर पूरा जमीन 100% है तो 33% पर जन, जन वन होना चाहिए। तो कितना प्रतिशत पर वन नहीं होना चाहिए? तो अगर आप 100 में 33 घटा देते हैं तो 67% बचता है। तो <clears throat> सड़सठ प्रतिशत एरिया में जमीन वन नहीं होना चाहिए, तभी आपका जो जीवन है सही चलेगा। नहीं तो क्या होगा, वन यानी हमारे हमारे लिए जो संसाधन है वो तो मिल जाएगा, लेकिन हमें सही ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगा, प्रदूषण बढ़ जाएगा और साथ खास करके वायु प्रदूषण बढ़ जाएगा। इसलिए मैं कम से कम 33% ज़मीन पर आपका जंगल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसको मेंटेन करने के लिए हम वन को अब काट नहीं सकते हैं, और वन को नहीं काटेंगे तो हमारे लिए जो कृषि योग्य भूमि है वो बढ़ नहीं सकता है। तो हमें ज़रूरी क्या है, हमें ज़रूरी है कि जो बंजर पड़ा हुआ ज़मीन है, जहाँ पर पहाड़ है, जहाँ चट्टान है, जो सूखा क्षेत्र है, जो मरुस्थल है, उन क्षेत्रों को कृषि योग्य में बदला जाए, क्योंकि यही बंजर भूमि है। बंजर भूमि किसको कहते हैं? जहाँ पर पहाड़ी चट्टान है, जो सूखा है, जो बिल्कुल मरुस्थल है, वो बंजर भूमि है। तो हम इनको या तो कृषि योग्य में बदल दें या तो हम इसमें गैर कृषि परियोजना लगाएं। अब ये गैर कृषि परियोजना क्या होता है, देखिए अगर आपको फैक्ट्री लगाना है या परिवहन के लिए सड़क वगैरह चाहिए तो इन सब चीज़ के लिए आप कौन सा ज़मीन यूज कर सकते हैं, गैर कृषि परियोजना में लाई गई ज़मीन को यूज कर सकते हैं। यानी ये वो ज़मीन है जो कृषि में नहीं लाया जा सकता है। तो आप इसमें बस्तियां बसा सकते हैं मकान बना करके, आप यहाँ पर सड़कें बना सकते हैं, रेल लाइन बिछा सकते हैं, आप यहाँ पर उद्योग इत्यादि लगा सकते हैं, जिससे दो चीज़ होगा। पहला तो हमें कृषि के लिए ज़मीन बचा हुआ रहेगा और दूसरा जंगल हमें काटने नहीं पड़ेंगे। तो मेरे ख्याल से आपको यहाँ पर भूमि का उपयोग और भूमि का सही उपयोग समझ में आ गया होगा और इस प्रकार से भारत में भूमि का उपयोग होता है। अगला जो आने वाला टॉपिक है उसे हम लोग पार्ट सिक्स में पढ़ेंगे और एक सबसे महत्वपूर्ण है भूमि संरक्षण। भूमि संरक्षण, अब देखिए भूमि संरक्षण और मृदा संरक्षण दोनों जो है एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। जिस प्रकार से आप भूमि का संरक्षण करेंगे उसी प्रकार से मृदा संरक्षण भी होगा, इसलिए हम इस टॉपिक को मृदा संरक्षण के साथ पढ़ा देंगे। उम्मीद है आपको ये पूरा पार्ट बेहतर समझ में आया होगा। क्वेश्चन आंसर अगर आप चाहते हैं चैप्टर का तो ABHI classes doubt channel subscribe कर लीजिए, यहाँ पर क्वेश्चन आंसर अवेलेबल होगा या फिर मैं आपको समय समय पर नए नए क्वेश्चन उपलब्ध कराता रहूँगा। फिर आता है ABHI classes objectives, यहाँ पर आपको ऑब्जेक्टिव प्रश्नोत्तर मिलेगा, इसे भी सब्सक्राइब करके रखिए। पूरा वीडियो देखे हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद।